ऐसके तॉपिक आपका एक अłemर एक है प्रोस्पेटर्स प्रोस्पेटर्स क्या होता है इसको हंदी बोलते परिभिव्रार्र की कम्पनी जब भी शेयर्स या डिविंचर जारी करती है तो उसके लिए एक document इशू करती है और उसी document को कहा आता है prospectus इसके क्या के feature है ये एक offer document होता है ये public offer होता है general offer होता है security के लिए होता है इसमें information होती है आपकी company का name, background, capital structure क्या होगा, terms of issue क्या होगा management से related information तो prospectus को define किया गया section 2 sub section 70 में prospectus क्या offer document है जो company के दोरा क्या कियाता है offer कियाता है ठीक है और द्यांदर ये public offer होता है इसी के base में बना हुआ है क्या case, Nash versus lindic, इसमें क्या था कि managing director ने एक document prospectus issue कियाता है किसको और डारेक्टरा के company को और उसने ठीक है, extend कर दिया अपनी इंप्लाइग होई